तो इसी में जो है आ, क्लास एक हो चुकी है। क्लास एक में यानी क्लास फर्स्ट में हम आपको ये पढ़ा चुके हैं कि आपका एनर्जी क्या होता है, कितने टाइप की एनर्जीज होती हैं, ऊर्जाएं कितने प्रकार की होती हैं, क्या उसके सोर्स हैं, ठीक, ये सारी चीज़ें बता चुके हैं। उसमें ये भी बता दिए हैं कि आपका जो कैपेसिटी फैक्टर वगैरह ये क्या होता है, प्लांट कैपेसिटी वगैरह, ये सब चीज़ें बता चुके हैं। तो क्लास एक नंबर हो चुका। क्लास दूसरा जो है यहाँ पर, इसमें जो बचा हुआ पार्ट है, जैसे कि आपका फ्यूल रिजर्व है, आ, क्या आ, इंडिया में क्या सिनारियो है आ, जो है फ्यूल का, और उसके बाद फिर इसमें जो है आपके आ, आ, क्या कंजप्शन है, वो सब चीज़ें हम लोग आज यहाँ पर देखेंगे। या जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, ठीक है, जो हम लोग फ्यूल यूज कर रहे हैं, ठीक, तो ये सब आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे। चलिए, तो नेक्स्ट यहाँ पर टॉपिक जो आपका स्टार्ट हो रहा है, इसमें जरा देखिए आपका इसमें ग्लोबल फ्यूल रिजर्व, वैश्विक ईंधन भंडार। देखिए यहाँ पर हमें ये देखना है कि पूरा वैश्विक ईंधन भंडार हमारा कितना है भारत में, ठीक है, ईंधन भंडार हमारा भारत में कितना है, ग्लोबल फ्यूल रिजर्व, वैश्विक ईंधन भंडार। अब देखिए जो हमारे ईंधन होते हैं, फ्यूल होते हैं, वो अलग अलग टाइप के फ्यूल हम लोग उपयोग करते हैं। जैसे सबसे ज़्यादा जो अभी यूज हो रहा है, आप लोग देख भी रहे हैं, इसमें फ्यूल में हम लोग क्या यूज कर रहे हैं, पेट्रोल, डीजल, यानी कि ऑयल, तो ऑयल भी यूज किया जा रहा है, कोयला भी खूब यूज किया जा रहा है, और उसके बाद नेचुरल गैसेज हैं, जैसे सीएनजी वगैरह क्या है, नेचुरल गैसेज है सीएनजी, ठीक है। इसी प्रकार से हम लोग हाइड्रो पावर से जो है विद्युत ऊर्जाएं बना रहे हैं यहाँ, ठीक है, तो यहाँ पर विद्युत ऊर्जाएं हमें मिल रही हैं, ठीक, न्यूक्लियर एनर्जी यूज हो रहा है, बहुत सारे ऐसे जहाँ से हम लोग एनर्जी बना रहे हैं और यूज कर रहे हैं उसके द्वारा। तो यहाँ पर हमारा पहला है विश्व में, इसमें देखिए विश्व में कितनी मात्रा में, एक मिनट ये कहीं कुछ गड़बड़ हो गया लग रहा है। चलिए, विश्व में फ्यूल कितनी, एक मिनट ये क्यों प्रॉब्लम कर रहा है, जरा रुक जाइए, ठीक है। चलिए, विश्व में फ्यूल कितनी मात्रा में खपत हो रही है और फ्यूल कितने समय में समाप्ति की ओर जाएगा, इस विषय को जानने के लिए विश्व में उपलब्ध फ्यूल के बारे में हम लोग यहाँ पर समझेंगे। देखिए मेन ये फ्यूल रिजर्व का मतलब यही है, ईंधन भंडार, यानी कि जैसे देखिए ऐसा नहीं होता कभी कि जितने भी फ्यूल हैं डायरेक्टली सोर्स से लेकर डायरेक्टली यूज नहीं किया जाता है कभी भी।
अब कहेंगे सर ऐसा क्यों? देखिए क्या होता है कि हम लोग उसका स्टोरेज यानी उसका क्या करेंगे या कह सकते हैं भंडारण जरूर करते हैं, चाहे वह कोयला हो, चाहे वह तेल हो, चाहे वह नेचुरल गैस हो। कभी हो सकता है भाई कभी कोई ऐसी आपदा आ जाए, कभी कोई ऐसी जो है बाधाएं आ जाएं जिसकी वजह से हमारा जो सोर्स से जो भी फ्यूल आ रहा है वो ना आ पाए। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, रिजर्व एक बना लेते हैं, भंडारण एक बना लेते हैं, ठीक है। क्या बना लेते हैं, भंडारण एक बना लेते हैं, रिजर्व, और उसी में क्या करते हैं, स्टोर करके रखे रहते हैं। जैसे अगर समय समय पर सोर्स से नहीं आ पा रहा है तो हम लोग उसी के द्वारा क्या करते हैं, फिर उसी का उपयोग कर लेते हैं। इसीलिए हम लोग स्टोरेज बनाते हैं। तो यहाँ पर जो है पूरे विश्व में क्या है, फ्यूल कितनी मात्रा में खपत हो रही है और फिर कितने समय में समाप्ति, ये सारी चीजें हम लोग इसी के बारे में यहाँ पर जानेंगे। तो एक एक करके हम लोग एक एक फ्यूल के बारे में यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। थ्योरी न्यूमेरिकल आरसीसी टेस्ट में दोनों आएगा, दोनों मिला के जहां तक पढ़ाएं वहां तक आएगा, ठीक। चलिए कोयला, सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कोयले के बारे में समझते हैं कि कोयला हमारा जो है आ, आ, कितना रिजर्व है या कितना किस सन तक कब कितना रिजर्व था पहले और अभी कितना बचा हुआ है, उस पर बात करते हैं। कोयला में अगर देखते हैं, कोयला यानी कोल, इसको हम लोग कोल इंग्लिश में बोलते हैं, कोयला। ये कोयला एक ऐसा यहाँ पर ईंधन है कि इसको हम लोग ना सबसे ज्यादा उपयोग करते हैं अपने भारत में, ठीक है। और विश्व में कोयले की उत्पादकता को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि सन 2000 तक कोयले की उत्पादन 11.8 into ten power six metric ton हुआ है। यानी सन 2000 तक देखा गया कि इतने मीट्रिक टन क्या हुआ, कोयला का उत्पादन किया जा चुका है, ठीक है, किया जा चुका है। उत्पादन कहाँ से होता है कोयले का? खनन से, यानी कि जब खुदाई करके हम लोग क्या करते हैं, वहां से कोयला निकालते हैं। तो ये पूरे विश्व की रिकॉर्ड आपको बताया जा रहा है कि सन 2000 तक क्या है, कोयले का जो उत्पादन था वो 11.8 point eight into ten power six metric ton हो गया है, ठीक है। रूस, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका में लगभग 70% विश्व उत्पादन का सुरक्षित भंडार है। यानी अब सोचिएगा सोचिएगा कि पूरे विश्व का पूरे विश्व का अगर आ, हम लोग भंडारण देखें तो रूस, चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी भारत में इसका कोई नाम नहीं है। लेकिन सोचिए जरा, रूस, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, यानी कि अमेरिका जो आपका यूनाइटेड स्टेट है, वहां पर लगभग इन तीनों जगह मिलाकर लगभग तीनों जगह मिलाकर लगभग सत्तर परसेंट विश्व उत्पादन का यहाँ पर जो है सुरक्षित किया गया है। यानी कि ये लोग स्टोर इतना ज्यादा कर लिए हैं कि पूरे विश्व का लगभग सत्तर परसेंट कोयला इन्हीं के पास रिजर्व है, ठीक है। बाकी में तो सारे देश आ जा रहे हैं। अब जरा सोच लीजिए, पिछले 131 वर्षों में कोयला का उत्पादन बढ़कर 4.9 point nine into ten power six metric ton प्रतिवर्ष हो गया है। यानी एक साल में इतना टन कोयला, मीट्रिक टन कोयला क्या किया जा रहा है, उत्पादन किया जा रहा है पिछले 131 वर्षों से, ठीक है। यदि यह खपत जारी रही तो सन 2025 तक लगभग कोयले के समस्त भंडार रिक्त हो जाएंगे। देखिए यहां पर एक चीज ध्यान रखिएगा ये सिर्फ भंडार रिक्त करने की बात किया जा रहा है। यानी जैसे प्रेजेंट टाइम, यहाँ पर जैसे प्रेजेंट टाइम कोयला को स्टोर किया गया होगा, ठीक है, लेकिन अगर आप कोयले में क्या कर रहे हैं, सोर्स से नहीं कोयला ला रहे हैं और आप जो स्टोरेज किए हैं उसी कोयले का यदि लगातार उपयोग करते हैं तो 2025 तक वो कोयला स्टोर किया हुआ कोयला खत्म हो जाएगा, ठीक है, 2025 तक। अभी तो फिलहाल अभी ही खत्म हो गया था स्टोर वाला कोयला, आई बात समझ में, तभी तो समस्या आई थी, फिर स्टोर कर लिया जाता है, ठीक है। और जो ये कोयला है खदानों में, ये भी लगभग ऐसा माना गया है कि लगभग कई वर्षों बाद क्या होगा, कोयला का पूरा सब कोयला, कोयला क्या होगा, पूरा पूरा समाप्त भी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो 2025 तक समाप्त की बात हो रहा है, समस्त भंडार यानी कि स्टोरेज जो किया गया रिजर्व में, वह जो है खत्म हो जाएगा 2025 तक। लेकिन ये क्या करते हैं, इसको अपडेट करते रहते हैं, यानी कि सोर्स से लेकर आते रहते हैं जहां से खनन वगैरह से कोयला निकलता है। तो कोयले का जो है अगर देखें यहाँ पर इस तरह का यहाँ पर रिजर्व किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं तेल यानी ऑयल। ऑयल में जो है, ऑयल में जैसे पेट्रोल है, डीजल है, इस तरह के जो ऑयल है, देखिए ये क्या होता है ना, हम लोग क्या करते हैं, कच्चा तेल, कच्चा तेल बाहर से मंगवाते हैं, या फिर भारत में ही अगर तेल जो है निकाला जाता है तो वो कच्चा तेल के ही रूप में निकाला जाता है। जो कच्चा तेल होता है, कच्चे तेल से हम लोग अलग अलग जो है क्या करते हैं, तेल उससे बना लेते हैं। उसको क्या करेंगे, रिफाइनरी करके वहां से पेट्रोल अलग कर लेते हैं, डीजल अलग कर लेते हैं, ठीक है, अलग अलग प्रकार के जितने तेल हैं वो सब अलग कर लेते हैं, उससे ग्रीस वगैरह भी निकल जाता है। तो कच्चा तेल का उत्पादन सन 1973 में 19.99 थी, वहीं पर आज यह 23.3 बैरल उत्पादन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कच्चा, पहले क्या था 1973 में 19.993 थी और आज क्या है 23.3 बैरल उत्पादन हो रहा है। ऐसे खपत बढ़ती रही तो सन 2025 तक समस्त तेल का भंडार समाप्त हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, जितना यहाँ पर समाप्ति की बात किया जा रहा है वो सब जो रिजर्व है तेल, यानी जो भंडारित किया गया है, वही वही क्या होगा यहाँ पर समाप्त होने की बात कही जा रही है। कुछ लोग के मन में होगा कि सर ये भंडार की जो बात कर रहे हैं इसको हम लोग स्टोरेज नहीं कर सकते क्या? देखिए स्टोरेज हम छोटे पैमाने पर बोलते हैं, लेकिन जब बहुत बड़े पैमाने पर कोई चीज हम लोग क्या करते हैं, भंडारित करते हैं, तो उसको हम लोग रिजर्व के नाम से फिर जानने लगते हैं। क्या, किसके नाम से? रिजर्व के नाम से उसको जानने लगते हैं। तो हमारा जो है कोयला भी जैसे हमारा 2025 तक जो स्टोरेज किया गया है या रिजर्व जो किया गया है वो खत्म हो जाएगा। उसी प्रकार से हमारा तेल भी क्या है जो रिजर्व किया गया है ये भी 2025 तक क्या हो सकता है, खत्म हो सकता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, टाइम टू टाइम इसको मंगवाते भी रहते हैं बाहर से।
ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं। देखिए आप कहेंगे सर ऐसा क्यों स्टोरेज किया जाता है? देखिए दो तीन चार साल का इसलिए स्टोरेज रहता है। जैसे मान लीजिए अभी पिछली बार कोरोना लग गया था, अब कोरोना के टाइम पर अगर तेल नहीं भी मंगवाया जाता है तब पर भी ये स्टोरेज किया हुआ यानी सॉरी रिजर्व किया हुआ तेल यूज किया जा सकता है। ठीक है, तो ये जो जहां भी रिजर्व बनाया जाता है, रिजर्व बनाने का मतलब ही यही होता है कि फ्लक्चुएशन को मेंटेन करना। जैसे फ्लक्चुएशन का मतलब है कि भाई अभी मान लीजिए कि हो सकता है कि ऐसा कोई स्थिति आ जाए भारत में, ऐसा कोई क्राइसिस आ जाए जिसकी वजह से क्या हो कि तेल ना आ पाए, तो वहां पर फ्लक्चुएशन जनरेट हो जाएगा, तो उसको क्या करेगा वो मेंटेन कर लेगा। ठीक है, फिर बाद में आएगा, एक साल बाद तेल आएगा तो वो फिर स्टोर कर लिया जाएगा, इस प्रकार से। अब आगे बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा तीसरा है प्राकृतिक गैस यानी नेचुरल गैसेस। नेचुरल गैसेस में जैसे आप लोग देखते होंगे सीएनजी है, क्या है ये ये भी हमारा क्या है, नेचुरल गैस है। तो साधारणतः प्राकृतिक गैस में मेथेन 50 परसेंट लगभग होता है, ईथेन इसमें 20 परसेंट होता है और प्रोपेन यहाँ पर जो है 10 परसेंट होता है। बाकी जो आपको इसमें दिख रहा है वो अलग अलग जो है कंटेंट यहाँ पर देखने को मिलता है। मेन जो आपको यहाँ पर है वो मैं आपको बता दिया मेथेन 50 परसेंट, ईथेन 20 परसेंट, प्रोपेन लगभग 10 परसेंट नेचुरल गैस में पाया जाता है। बाकी की जो परसेंटेज बच रहा है उसमें अदर गैसेस उसमें मिक्स होती हैं। ठीक है, प्राकृतिक गैस का उत्पादन सन 1990 में लगभग 1800 into ten power nine cubic metre, क्या क्यूबिक मीटर, देखिए क्यूबिक मीटर इसलिए कहा गया कि मान लीजिए कि क्या है, कोई घन है और उसी घन में क्या गया किया गया है, भरा गया है या घनाभ है कुछ कोई, ठीक है, तो क्यूबिक मीटर क्या होता है, इतना उत्पादन किया गया है। इसकी खपत भी बढ़ रही है, यह भी पेट्रोलियम की भांति शीघ्र समाप्ति की ओर है। तो अभी तो फिलहाल इसका कोई आंकड़ा नहीं लगाया गया है कि कब तक खत्म हो जाएगा, ये खत्म होने की समाप्ति पर है। ठीक है, आई बात समझ में? तो इसलिए जो है, लेकिन अभी भी इसका यूज खूब हो रहा है, देख रहे हैं अब धीरे धीरे इसकी। पहला फायदा इसका क्या है कि इसमें प्रदूषण बहुत कम फैलता है, इसलिए ज्यादा फैलता है इससे भी, लेकिन बहुत कम फैलता है, इसलिए इसका ज्यादातर उपयोग करते हैं। जैसे सीएनजी ऑटो वगैरह अब खूब आ गए हैं, ठीक है, सीएनजी गाड़ियां चलाने के लिए आदेशित हो जा गया है, तो बहुत सब जगह पर हम लोग नेचुरल गैस यूज कर रहे हैं। ठीक है, नाभिकीय ऊर्जा, न्यूक्लियर एनर्जी, आखिर न्यूक्लियर एनर्जी हम लोग कहाँ से बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, इस पर भी थोड़ा सा चर्चा कर लें। देखिए क्या होता है कि यहाँ पर जो है, जो नाभिकीय ऊर्जा है, इसका सबसे पहले जो विकास हुआ था वो अमेरिका द्वारा सन उन्नीस सौ सत्तावन में किया गया था। देखिए विकास तो अमेरिका में हुआ, लेकिन अमेरिका वाले अब इसका उपयोग बहुत नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इसका अगर फायदा भी है सबसे ज्यादा तो इसका नुकसान भी है। क्या है इसका नुकसान भी है? नुकसान यह है कि ये पर्यावरण पर बहुत जल्दी फर्क क्या करेगा, जलवायु पर बहुत जल्दी इफेक्ट डालता है। ठीक है, ये यानी कि नाभिकीय जो ऊर्जा है, न्यूक्लियर एनर्जी है। तो यहाँ पर जब इसको इसको बनाया जाता है, कैसे इसको बनाया जाता है न्यूक्लियर एनर्जी, क्या होता है कि परमाणु होता है ना, एटम, एटम का क्या किया जाता है, विखंडन कर दिया जाता है। एटम का विखंडन करने के बाद इसमें क्या होता है कि हमारी जो ऊर्जाएं निकलती हैं, एनर्जी जो निकलती हैं, उसी को हम लोग क्या करते हैं, स्टोर कर लेते हैं और फिर उसके द्वारा हम लोग बिजली वगैरह उत्पादन करते हैं। तो यहाँ पर क्या करते हैं, परमाणु को क्या करता है, विखंडित किया जाता है, जिसके कारण ऊर्जा का उत्पादन होता है। तो सबसे पहला इसको जो डेवलप किया था वो उन्नीस सौ सत्तावन में अमेरिका ने डेवलप किया था, लेकिन अमेरिका के बाद ना जापान और अदर कंट्री खूब तेजी से अपनाए। लेकिन अब ये सब देश ना इसको धीरे धीरे क्या कर रहे हैं, इसको अब धीरे धीरे जो है छोड़ रहे हैं। लेकिन अब भारत अपना इसको अपना रहा है धीरे धीरे। भारत में भी करीब इसके जो है पांच पावर स्टेशन बनाए गए हैं इस समय भारत में, इसके किसके, न्यूक्लियर एनर्जी के। तो भारत में भी अब धीरे धीरे इसका जो है उपयोग बहुत तेज हो रहा है। सन 2000 तक जो है two into ten the power six gigawatt gigawatt ऊर्जा का उत्पादन किया जा चुका है। अब सोच लीजिए किसके द्वारा, नाभिकीय ऊर्जा के द्वारा। तो इसी पर भविष्य में ऊर्जा का उत्पादित उत्पादन निर्भर है। तो ये देखा जा रहा है कि भविष्य में इसी का ज्यादातर उपयोग किया जाएगा। लेकिन हाँ, अगर इसको इसका उत्पादन इसका उत्पादन करने के लिए अगर बहुत ज्यादा सिक्योरिटी करके अगर कर रहे हैं तब तो ठीक है, यानी कि लीकेज ना होने पाए। जैसे क्या होता है, जब भी एटम का विखंडन होता है तो तमाम तरह की उसमें जो है किरणें निकलती, तमाम तरह के जो है उसमें जो है एक तरह से कह सकते हैं कि अलग अलग डिफेक्टिव कह सकते हैं, या फिर कुछ ऐसी एनर्जीज निकलती जो लोगों को नुकसान पहुंचाती है, एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचाती है। तो अगर उसको रोका जा सके, अगर उसको रोका जा सके तो उससे क्या होगा, उससे क्या होगा कि लोग फिर इफेक्ट नहीं होंगे, तो इस एनर्जी को उपयोग किया जा सकता है। तो भारत में ऐसा देखा गया है कि जहां जहां, क्योंकि ऐसा क्या होता है, जहां जहां पर प्लांट लगा है, आप गूगल पे कभी सर्च करते हैं तो प्लांट में वहां पर बताया गया है कि देखा गया कि आसपास के पेड़ पौधों को हरा भरा वहां पर है या नहीं है, इसी से पता चल जाता है कि हाँ यहाँ पर जो है कोई परेशानी या समस्याएं नहीं है। ठीक है, तो इसका भी यूज भारत में अब खूब हो रहा है। आगे बात करते हैं जल शक्ति यानी हाइड्रो पावर। तो हाइड्रो पावर भी आपका यहाँ पर खूब यूज हो रहा है। हाइड्रो पावर में क्या होता है कि इसमें जो है ना, जो जैसे अभी डैम बना लिया जाता है जगह जगह पर नदियों में, और डैम बनाकर फिर क्या करते हैं वो, और डैम से जो है पानी को छोड़ते हैं। पानी की जो गति होती है, पानी की जो ऊर्जाएं होती हैं, यानी कि वाटर एनर्जी जो होती है, उस वाटर एनर्जी को क्या करते हैं हम लोग टरबाइन पर अप्लाई कर देते हैं। टरबाइन के ऊपर जैसे ब्लेड पर गिरता है, टरबाइन घूमने लगता है और तुरंत उधर क्या होती है, विद्युत यानी इलेक्ट्रिक हमारा उत्पन्न होने लगता है। तो ये भी बहुत ज्यादा चल रहा है और अगर देखें तो इसका भी यूज काफी अच्छा है। जो है जल शक्ति का उपयोग लगभग 100 वर्षों से अधिक समय से हो रहा है। इसमें जल की धारा को एक टरबाइन पर डालकर विद्युत ऊर्जा का उत्पादन हम लोग करते हैं। जल शक्ति के उपयोग के मामले में भारत, चीन, भूटान, इंडोनेशिया आदि अग्रणी देशों में आते हैं। तो क्योंकि यहाँ पर नदियां ज्यादा हैं, जैसे भारत में भी नदियां ज्यादा हैं, चीन में है, भूटान में है, इंडोनेशिया में, जहां पर नदियां ज्यादा होती हैं वहां पर जो है बिजली उत्पादन हाइड्रो पावर के द्वारा बहुत अच्छे से किया जा सकता है। तो इसका हम लोग पूरा का पूरा उपयोग करते हैं। अब तो भारत के जो है नेपाल में भी तमाम तरह के जो है ये हाइड्रो पावर, हाइड्रो पावर जो है प्रोजेक्ट वहां पर भी लगाया है, तो वहां से भी बिजली उत्पादन कर रहा है। तो इसके भी क्षेत्र में हम लोग काफी अग्रणी हैं, काफी आगे हम लोग निकल चुके हैं। तो इस तरह से इतने हमारे यहाँ पर जो है आ, ये क्या है, हमारे जो है वैश्विक भंडार थे। और हम लोग देखिए अब ये क्या है ना कि जो हाइड्रो पावर वाली ये जो एनर्जीज है इसको हम लोग स्टोर नहीं कर सकते हैं, ये डायरेक्टली यूज होता है और डायरेक्टली डायरेक्टली क्या होगा, सप्लाई हो जाता है। ठीक है, आगे हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट बात करते हैं ऊर्जा में उपयोग होने के होने की वजह से क्या होता है। यहाँ पर देखिए कि क्या जलवायु पर फर्क पड़ता है। ठीक है, तो ऊर्जा का उपयोग करने से जलवायु पर होने वाले प्रभाव, impact of energy uses on climate, यानी कि जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ता है जो हम लोग यहाँ पर ऊर्जाओं का उपयोग कर रहे हैं। ठीक है, बहुत ज्यादा प्रभाव है, आपको लगता नहीं। देखिए पहले उतनी ऊर्जाएं यूज नहीं की जाती थी तो जलवायु पर उतना फर्क नहीं पड़ता था, बराबर बारिश भी होता था, ऐसे होता था। लेकिन अब क्यों नहीं जल्दी जल्दी बारिश होता है, अब क्यों इतनी ज्यादा गर्मी पड़ रही है, तो इन सब का कारण क्या है, ऊर्जा का उपयोग। ऊर्जा हम लोग जितना ज्यादा उपयोग करेंगे उतना ही ज्यादा जलवायु पर प्रभाव पड़ता है। कहेंगे सर कैसे, आइए उस पर भी थोड़ा बहुत चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, तो यहां पर सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे, यहां पर सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे, सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि ऊर्जा का उपयोग करने से जलवायु में परिवर्तन की समस्या उत्पन्न हो रही है। अब कहेंगे सर ऊर्जा का उपयोग करने से कैसे जलवायु परिवर्तन हो रहा है? देखिए जलवायु परिवर्तन का मतलब यहाँ पर यह है, जलवायु में परिवर्तन का मतलब यह है कि जैसे जैसे आप लोग देखते होंगे, अभी जरा आप लोग जब बचपन में छोटे रहे होंगे तो उतनी ज्यादा गर्मी नहीं पड़ती रही होगी, लेकिन आज के टाइम में देखिए अभी ही अभी ये आ, कोई मई जून का महीना नहीं है, और जब जबकि ज्यादा देखा जाता है कि मई जून में सबसे ज्यादा गर्मी पड़ती है, लेकिन आपको अभी भी ऐसा फील हो, हो रहा होगा कि हाँ अभी ही ऐसी गर्मी पड़ रही है। ठीक है, ठंडी भी अब कम पड़ने लग कम पड़ रही है। पहले तो क्या था, इतनी ज्यादा ठंडी पड़ती थी कि एक एक महीने ऐसे लोग घर से बाहर नहीं निकलते थे, इतना ठंडी पड़ता था। लेकिन अब ऐसा है नहीं है, अब आपको ठंडी भी उतना नहीं पड़ती है। तो इसका मतलब है कि जो जलवायु है, गर्म मौसम ठंडा मौसम, इसमें भी काफी परिवर्तन होने लगा है। अब ऐसा परिवर्तन की समस्या क्यों उत्पन्न हो रही है? वो इसलिए उपयोग उत्पन्न हो रही है क्योंकि हम ऊर्जा का क्या कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं। आई बात समझ में? क्योंकि हम लोग क्या कर रहे हैं, ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं, यानी एनर्जी का उपयोग कर रहे हैं।
तो जैसे कि समुद्र के स्तर का बढ़ना, ऐसी भी समस्याएं आ रही हैं कि समुद्र का जो स्तर है, जो समुद्र का लेवल है, वो भी इसकी वजह से बढ़ रहा है। क्योंकि टम, क्या, क्यों क्यों स्तर बढ़ेगा, इसका कारण क्या है, कोई दिमाग लगाएगा? अब ये स्तर क्यों बढ़ रहा है? स्तर का बढ़ना मतलब क्या है कि जो हमारा समुद्र है, समुद्र में जो पानी है, पानी का जो लेवल है वो बढ़ रहा है। पानी का लेवल बढ़ने का मतलब समझ रहे हैं, पानी का लेवल बढ़ने का मतलब है कि देखिए क्या होता है कि समुद्र में जगह जगह पर ना, जैसे अभी आप समुद्र का मुंबई एरिया है सब है, और कहीं आप समुद्र तो बहुत बड़ा है तो जगह जगह पर तमाम आइसलैंड है। क्या है? आइसलैंड। आइसलैंड क्या होता है? ये ऐसा जो है एक तरह से कह सकते हैं लैंड है कि इसके चारों तरफ क्या है, समुद्र ही समुद्र है। अब ऐसे बहुत जगह पर जैसे अंटार्कटिका वगैरह में, इन सब जगहों पर क्या है कि वहां पर पूरा एक क्या है, बर्फ की पूरी जो है ग्लेशियर है, जिसको ग्लेशियर बोलते हैं, यानी कि पूरा बर्फ का सिल्ली पूरा जमा हुआ है, यानी कई किलोमीटर में पूरा इस तरह से बर्फ ही जमा रहता है। जब जलवायु गर्म होता है, जलवायु परिवर्तन होता है, तो जलवायु गर्म होने की वजह से ये बर्फ क्या करते हैं, पिघलते हैं। आई बात समझ में? ये बर्फ क्या होंगे, पिघलेंगे। और बर्फ पिघलने की वजह से क्या होता है कि भाई स्वाभाविक सी बात है, बर्फ कब पिघलता है? जब आप गर्म में उसके क्या करिए, गर्म गर्म क्लाइमेट में रख दीजिए या गर्म जलवायु में रख दीजिए, बर्फ पिघलेगा। और बर्फ पिघलेगा तो उसका जो पानी है वो कहाँ जाएगा, वो हमारे समुद्र पर, समुद्र में ही जाएगा। और समुद्र का पानी इसकी वजह से क्या होता है, बढ़ना शुरू हो जाता है। समुद्र का पानी यदि बढ़ता चला जाएगा, आपको पता है ना, अभी आप पढ़िए जब जाग्रफी वगैरह में वहां पर, तो जाग्रफी में आप जब पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कुछ ऐसे कंट्री हैं जो कि वो डूबे चले जा रहे हैं, दिन ब दिन डूबते चले जा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जो कि समुद्र के स्तर के बढ़ने की वजह से वो डूबते चले जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर यह हो जरूर हो रहा है कि समुद्र के स्तर का बढ़ना हो रहा है। समुद्र के स्तर का बढ़ना जो होता है उसका यही कारण है कि जलवायु का गर्म है, जलवायु क्या हो रहा है, परिवर्तन हो रहा है। और जलवायु के गर्म होने के कारण जो ग्लेशियर है, बर्फ है, वो पिघलने लगता है और पिघलने की वजह से समुद्र का जो पानी का जो लेवल है वो बढ़ने लगता है। इसलिए कहा जा रहा है कि समुद्र के स्तर का यहाँ पर बढ़ना हो रहा है। ठीक है, मौसम में परिवर्तन मैंने आपको बता ही दिया कि मौसम में परिवर्तन होने लगता है। जैसे अभी आप गर्मी के टाइम पर देख रहे हैं, बहुत ज्यादा गर्मी पड़ने लगती है। ठंडी के मौसम में, सर्दियों में उतनी ज्यादा आप सर्दियां नहीं पड़ती हैं। तो यहाँ पर हम लोग ऊर्जा का उपयोग करने की वजह से ये सारी समस्याएं आती हैं। बाढ़ आ जाता है, अचानक बाढ़ आ जा रहा है, सूखा पड़ जा रहा है, तूफान आ जा रहा है। तो ये सब कारण क्या है? ये सब कारण है एनर्जी के उपयोग से। आप कहेंगे सर यहाँ पर एनर्जी के उपयोग से कैसे हो रहा है, उस पर भी हम थोड़ा सा यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। देखिए, इस प्रकार की सभी परिवर्तन का कारण क्या है? ग्रीन हाउस गैस। क्या है? Green house gas. अब कहेंगे सर ये ग्रीन हाउस गैस क्या है? देखिए, हम बहुत सारी ऊर्जाओं का उपयोग करते हैं, जैसे जैसे आप लोग कोयला उपयोग कर रहे हैं तो कोयला में क्या हो रहा है, तमाम तरह की जो है गैसेस निकलती हैं। जब कोयला जलेगा तो कोयले में भी क्या होगा, तमाम तरह की गैसेस निकलती हैं। इसी प्रकार से जो हमारा पेट्रोलियम है, डीजल पेट्रोल है, इसका जब हम लोग उपयोग करते हैं तो जब ये जलता है, बर्न होता है, तो इसमें भी क्या है, तमाम तरह की गैसेस निकलती हैं। ठीक है, इसी प्रकार से हम लोग जो न्यूक्लियर यहाँ पर विखंडन करवा रहे हैं उसमें भी तमाम तरह की एनर्जीज जो है अलग-अलग जो है गैसेस यहाँ भी निकलती हैं। तो बहुत सारे ऐसे जो है फ्यूल हैं, जो ईंधन है, उसमें भी तमाम तरह की इस प्रकार से क्या है, गैसेस यहाँ पर जो है निकलती हैं। अब इसकी वजह से क्या होगा, इसकी वजह से होगा यूँ कि जो है यहाँ पर जरा देखिए कि इसकी वजह से तमाम तरह गैसेस निकल, और ये गैसेस कैसी गैसेस होती हैं, ग्रीन हाउस गैसेस इनको कही जाती हैं। अब इसी में से ग्रीन हाउस गैसेस में जब से हमारे जो गैसेस आते हैं, इसमें सबसे पहला है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड क्या है ना, कोई भी आप ईंधन अगर बर्न करते हैं, चाहे वह लकड़ी हो, चाहे वह कोयला हो, चाहे वह तेल हो, यानी कि कोई भी ऑयल हो, उसमें आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकलता ही निकलता है। नाइट्राइट्स ऑक्साइड निकलता है, ये भी आपका ग्रीन हाउस गैस है। ठीक है, मीथेन निकलता है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन निकलता है, वाष्प भी कुछ न कुछ निकलता है। ये सब क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस के ही अंतर्गत आते हैं। और ये, ये जो गैसेस हैं, ये गैसेस क्या करते हैं, ये जो गैसेस हैं, ये गैसेस जो है ये क्या करेंगे, सबसे ऊपर जाएँगे और ऊपर जो है क्या करते हैं, ये वायुमंडल में वहाँ उसके ऊपर जाकर वहीं पर ये सब इकट्ठा होने लगते हैं। अब जिसकी वजह से क्या होता है कि यहाँ पर जो है ऊपर जो यहाँ पर ग्लोबल वार्मिंग सिस्टम है उनको पूरा डिस्टर्ब कर देते हैं। ठीक है, और बाद में क्या होती है, यहाँ पर टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ने लगता है पृथ्वी पर। ठीक है, तो उत्पन्न होना होता है जो कि विश्व में मानव द्वारा गैर नवीनीकरण ऊर्जा के स्रोतों के ईंधन के रूप में प्रयोग कर बिजली उत्पन्न करना। जैसे गैर नवीनीकरण मतलब समझ रहे हैं, यानी कि non renewal energy, non renewal क्या है, स्रोत। नॉन रिन्यूअल स्रोत मतलब जैसे कोयला, तेल, ये सब क्या है आपके गैर नवीनीकरण ऊर्जा है। अगर इन ऊर्जाओं का हम लोग उपयोग करते हैं तो इसकी वजह से क्या होता है कि हमारा जो है ग्रीन हाउस गैसेस यहाँ पर उत्पन्न होती हैं। तो इनके प्रयोग कर क्या होती है, बिजली उत्पादन करना है, परिवहन के लिए उपयोग करना है, या उष्मा उत्पन्न करने के लिए यहाँ पर किया जाता है। उष्मा को हम लोग उत्पन्न करके क्या करते हैं, जो है पानी गर्म करेंगे और जिसकी वजह से फिर बिजली उत्पादन करते हैं थर्मल पावर प्लांट से। तो इसकी सब की वजह से क्या होता है, ग्रीन हाउस गैसेज आती हैं। ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से हमारा जो है ग्लोबल वार, ग्लोबल वार्मिंग सिस्टम भी डिस्टर्ब होता है और जिसकी वजह से हमारे जलवायु क्या होती है, गर्म होने लगती है दिन ब दिन। ठीक है, पृथ्वी पर गर्मी आने लगती है।
मानव द्वारा ऊर्जा का उपयोग के कारण पूरे विश्व में सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होता है। तो ये भारत में ही नहीं, ये जो है अदर कंट्री में भी सबसे ज्यादा उत्पन्न होता है। आपको पता है कि जैसे अभी जितने कंट्री डेवलप हो गए हैं वो सभी देश क्या करते हैं, जो देश डेवलप नहीं उनको पैसा भी देते हैं। उनको इसलिए पैसा देते हैं कि भैया आप क्या करिए ना, आप रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग करिए, आप प्रदूषण कम फैलाइए, क्योंकि हम तो ऑलरेडी फैला ही चुके हैं, तो आप पैसा ले लीजिए हमसे, आप कम फैलाइए। क्योंकि उनको पता है कि यदि सभी देश फैलाने लगेंगे ना तो सबका पूरा सिस्टम बंद हो जाएगा। आई बात समझ में? तो इसीलिए वो पैसा देते हैं कि ताकि आप ना फैलाइए, आप कुछ और एनर्जी का उपयोग करिए। लगभग ऊर्जा का दो बटा तीन भाग पूरे विश्व में ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होने के पीछे गैर नवीनीकरण ऊर्जा के स्रोतों का उपयोग करना है। यानी कि जो हम लोग नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का उपयोग करते हैं यहाँ पर, ठीक है, इनके जो स्रोत हैं जैसे कोयला, तेल, तो लगभग पूरे विश्व में देखा जाए दो बटा तीन भाग क्या है पूरे जो है विश्व में ये क्या है ग्लो ग्रीन हाउस गैस क्या कर रहे हैं, उत्पन्न कर रहे हैं पूरे विश्व में दो बटा तीन भाग, सोच लीजिए। आई बात समझ, यानी दो तिहाई भाग क्या कर रहा है, दो तिहाई भाग पूरा ग्रीन हाउस गैस ही उत्पन्न कर रहा है, जिसकी वजह से पूरा जलवायु गर्म गर्म होता चला जा रहा है। ठीक है, जलवायु परिवर्तन के कारण हमारी ऊर्जा उत्पन्न करने की क्षमता, ऊर्जा उपयोग करने की क्षमता से बदला बदलाव आ रहा है। जैसे तापमान अधिक होने पर गर्मी में कूलिंग के लिए अधिक ऊर्जा का उपयोग करना, तो ये भी बदलाव आ रहा है, ऐसी बात नहीं है। जैसे आप जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो जलवायु परिवर्तन से जो हम लोग ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं, ऊर्जा का जो उपयोग कर रहे हैं, तो जलवायु परिवर्तन के कारण हमारी ऊर्जा उत्पन्न करने की क्षमता और ऊर्जा उत्पन्न उपयोग करने की जो क्षमता है, इन दोनों में बदलाव आ रहा है। आई बात समझ में? यानी कि जो ऊर्जा हम लोग उत्पन्न कर रहे हैं उसमें भी बदलाव आ रहा है, समय समय पर हम लोग उसको और डेवलप करते जा रहे हैं, और यहाँ पर जलवायु में भी जो परिवर्तन हो रहा है उसमें उसकी वजह से क्या करेंगे हम लोग, ऊर्जा का भी हम लोग उपयोग करते हैं, उसकी भी क्षमता यहाँ पर चेंज हो रहा है, बदल रहा है। कैसे बदलेगा देखिए, जैसे बहुत ज्यादा जब गर्मी का मौसम रहता है तो हम लोग बहुत ज्यादा कूलर का उपयोग करेंगे, कूलिंग के लिए एसी वगैरह खूब लगाएंगे। जब एसी लगाएंगे तो हमें और ज्यादा ऊर्जा की क्या होगी, डिमांड बढ़ जाएगी, और हमें ऊर्जा और ज्यादा क्या करना पड़ेगा, यूज करना पड़ेगा। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ, ऊर्जा की यहाँ पर क्या हुई, खपत ज्यादा हो गई। ठीक है, जबकि सर्दियों में क्या होता है, <clears throat> अब सर्दी में क्या हुई, बहुत ज्यादा ठंडी नहीं पड़ रही है, तो हमें यहाँ पर ऊर्जा की कम आवश्यकता पड़ती क्योंकि उतनी हीटिंग की जरूरत नहीं रहेगी। भाई स्वाभाविक सी बात है, जलवायु परिवर्तन हो रहा है तो कहीं पर बढ़ रहा है तो कहीं पर घट भी रहा है, एक तरह से अगर देखें। ठीक है, तो ये क्या था, ऊर्जा का उपयोग करने से जलवायु पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, यही सारी चीजें हमें समझनी थी। I hope ये आपको समझ में आ चुका होगा। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत में ऊर्जा का भविष्य, एनर्जी सिनारियो इन इंडिया। आइए इस पर अब बात करते हैं। सभी समझ, सभी को समझ में आया? कोई डाउट है बताइए। पीछे अभी तक कोई डाउट है? दो टॉपिक कंप्लीट हो गए, दोनों टॉपिक में कोई डाउट है? पहला तो हम लोग देख लिए कि भारत में कौन कौन से रिजर्व, यानी कि कितने रिजर्व हैं अलग अलग जो है फ्यूल के। और अब हम लोग यहाँ पर देखने जा रहे हैं भारत में ऊर्जा का भविष्य, एनर्जी सिनारियो इन इंडिया, यानी कि भारत में ऊर्जा का आगे का भविष्य क्या है, कितना जो है हम लोग कब तक यूज करेंगे इन इन सभी ईंधन को, जिससे हमें ऊर्जाएं मिलती रहेंगी। ठीक है, <clears throat> बताइए कोई डाउट है अभी भी किसी को? इसी आगे दो जो बढ़ा दिए अभी तक उसमें कोई डाउट है? ना डाउट हो तो हम आगे बढ़े। समझ में आ रहा है ना? देखिए यहां से पढ़ने के बाद आप लोग ना एक बार जरूर रिवीजन करिएगा। यहां से पढ़ने के बाद एक बार जरूर उसी डेट में, यानी आज के ही डेट में आपको रिवीजन कर लेना है जितनी चीजें हम आपको बताएं। चलिए नो डाउट कर रहे हैं। अब हम लोग नेक्स्ट देखते हैं भारत में ऊर्जा का भविष्य, एनर्जी सिनारियो इन इंडिया। ठीक है, अब इसमें देखिए, इसमें क्या है कि एनर्जी सिनारियो इन इंडिया का मतलब है कि जो हम लोग ऊर्जा, भारत में जो ऊर्जा अभी ये भारत में ही उपयोग कर रहे हैं, इसी चीज को आपको ध्यान में रखना है कि भारत में उपयोग किया जा रहा है ना, तो भारत में जो ऊर्जा का भविष्य वो कैसा भविष्य है, इसी की बात पर यहां पर चर्चा करनी है। ठीक है, तो भारत में ऊर्जा का सबसे अधिक उत्पादन कोयले से होता है। अगर देखा जाए इंडिया में सबसे ज्यादा ऊर्जा का जो उत्पादन है वो किससे, किसके थ्रू हो रहा है, तो सबसे अधिक उत्पादन कोयले के थ्रू होता है। देखिए कोयले के थ्रू हम लोग लगभग पचपन परसेंट क्या करते हैं, यहां पर जो है ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। और प्राकृतिक गैस का लगभग तेरह परसेंट है और तेल का लगभग सत्रह परसेंट है। या एक मिनट, सत्रह परसेंट ग्यारह परसेंट होना चाहिए, सत्रह परसेंट है कि ग्यारह परसेंट है, ये थोड़ा सा मुझे डाउट लग रहा है। बुक में देखिएगा जरा, तेरह परसेंट आई थिंक ग्यारह परसेंट होना चाहिए, सत्रह परसेंट तो नहीं हमें लग रहा है कि होना चाहिए। हम्म ये थोड़ा सा डाउट लग रहा है। कोयला तो सबसे ज्यादा उपयोग होता है, कोयला जैसे कोयला कई क्षेत्रों में उपयोग हो रहा है, जैसे कि आ, देखे होंगे तमाम बिजली उत्पादन के लिए जो है वहां पर भी कोयला यूज हो रहा है, तमाम औद्योगिक क्षेत्रों में सबसे ज्यादा कोयला यूज हो रहा है, और भारत में सबसे ज्यादा इंडस्ट्री भी है, ठीक है, तो वहां पर भी सबसे ज्यादा यूज हो रहा है। ठीक, तो इसके भी क्षेत्र में सबसे ज्यादा यूज होता है। एक मिनट जरा रुक जाइए, थोड़ा देख लिया जाए कि जो है ये हमें थोड़ा डाउट ये लग रहा है, कह रहा है तेल जो है सत्रह परसेंट, आई थिंक ग्यारह होना चाहिए।
ठीक है, अच्छा अच्छा, नहीं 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 नहीं, पहले क्या था ना, पहले क्या था कि तेल जो है लगभग 20% उपयोग होता था, तो अब 17 हो गया है, यानी कि इसमें गिरावट आ गई है। अब तेल लोग कम यूज कर रहे हैं। अब जो है यहाँ पर आ, यहाँ पर जो गैस है नेचुरल गैस, इसमें बढ़ोतरी हो गई है। नेचुरल गैस में, नेचुरल गैस पहले जो है बहुत कम यूज करते थे, अब लगभग ये 13% पहुंच गया है। ठीक है, पहले जो है तेल 20% तक लोग यूज करते थे, अब इसमें जो है कमी आ गई, काफी गिरावट आ गई, क्योंकि तेल से बहुत ज्यादा क्या होता है, तेल से बहुत ज्यादा प्रदूषण फैलता है, यानी कि जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, तेल से सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैसेस निकलती थी। तो लगभग अब जो सभी स्टेट में जितने भी हमारे सिटी हैं, मेन मेन जो बड़े बड़े सिटी हैं, उन सभी सिटी में मैंडेटरी कर दिया गया है कि कोई भी ऑटो है, कोई भी जो व्हीकल्स हैं, जो भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल है, उन सभी में क्या किया जाए, सीएनजी का उपयोग किया जाए। तो इसीलिए क्या किया गया है, इसको जो है इसकी में इसमें गिरावट आ गई, यानी कि लगभग 17% अब यूज हो रहा है, पहले 20% तक यूज इसमें होता था। कोयला तो लगभग वही है, कोयला तो हर जगह उतना यूज हो रहा है। ठीक है, चलिए सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग आगे बात करते हैं कोयला। कोयला में सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कि भारत में कोयले का जो भंडार पूरे विश्व में कोयले के भंडार का लगभग 8.6% है। पूरे विश्व का अगर देखे जाए भारत में जो भंडार है वो 8.6% है। अब सोचिए 8.6% है, जबकि सबसे ज्यादा कोयला अपने यहाँ ही यूज हो रहा है। अब सोचिए कि सबसे ज्यादा कहां पर हो सकता होगा, अभी बताए थे आप लोग, रूस, चाइना, चीन जिसको बोलते हैं, अमेरिका, इन सब जगहों पर सबसे ज्यादा है कोयला। ऊर्जा के कोयला ज्यादा नहीं, यानी कि स्टोरेज वहां पर ज्यादा है। ऊर्जा आप कहां से मंगवाते होंगे या वहीं होता होगा, वो सब अलग मैटर है। ऊर्जा के उत्पादन के हिसाब से 230 साल बाद कोयला भारत में समाप्त हो सकता है, ये ध्यान रखिएगा। ये जो है ऊर्जा के उत्पादन के हिसाब से बात हो रही है, यानी कि जो खनन करके कोयला निकाला जा रहा है ये लगभग 200 साल बाद लगभग समाप्त हो सकता है, ऐसा माना जाता है। अब कहीं पर फिर कहीं जो है खदन में खुना, कहीं पर फिर रिसर्च वगैरह में निकल जाए तो ये बढ़ भी सकता है, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि जितना अभी तक देखा गया होगा उसकी बात हो रहा है। और जो स्टोरेज है वो 2025 तक खत्म हो जाएगा। भारत दुनिया में कोयला उत्पादक का चौथा सबसे बड़ा देश है, यानी कि पूरे दुनिया में चौथा सबसे बड़ा देश है। यानी कि पहला क्या था वहां पर, देखिए यहाँ पर पहला चाहे हमको लगता है चीन होगा चाहे रूस होगा, उसके बाद अमेरिका होगा, तो रूस, चीन, अमेरिका, उसके बाद चौथा क्या है आपका भारत ही आता है कोयले उत्पादक में सबसे बड़ा देश। कोयले का जो उत्पादन भारत के आंध्र प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, उड़ीसा में, झारखंड में, पश्चिम बंगाल में, और यहाँ पर छत्तीसगढ़ भी है, लगभग छत्तीसगढ़ में भी जो है यहाँ पर कोयले का उत्पादन किया जाता है, इसको भी ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये सभी राज्य हैं, इन सब जगहों पर कोयले का उत्पादन बहुतायत में किया जाता है, ठीक है। छत्तीसगढ़ भी ऐड कर लीजिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ इसमें नाम नहीं लिखा गया है, तो छत्तीसगढ़ का भी उपयोग यहाँ पर, यहाँ पर छत्तीसगढ़ से भी लगभग कोयला जो है निकाला जाता है, ठीक है। तो इस बात को नोटिस कर लीजिएगा कि ये सभी राज्य क्या है, इन सभी राज्यों से क्या किया जाता है, कोयले का यहाँ पर उत्पादन किया जाता है। और ध्यान रखिएगा कि ये जो है भारत में जो है क्या है, इसका चौथा सबसे बड़ा ये राज्य है, ठीक, सॉरी पूरे विश्व में भारत क्या है, चौथा सबसे बड़ा यहाँ पर राज्य है कोयला उत्पादन में, ठीक है। बाकी जो पहले हैं इसके पहले वो रूस, चीन और अमेरिका है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं तेल। तेल का क्या सिनारियो है भविष्य में। भारत में तेल का भंडार पूरे विश्व में ऑयल के भंडार का लगभग 2016-18 में अगर बात करें तो 0.92% था, 2008-9 में लगभग 0.63% था और 2017-18 में लगभग बढ़ के 4.46% हो, हो गया। तो यहाँ पर क्या है, क्यों बढ़ता चला गया भारत में तेल का रिजर्व? देखिए एक्चुअली क्या है कि भारत में एक तो धीरे धीरे जगह जगह पर खुद भी तेल निकालने लगे हैं अब, ठीक है, और जगह जगह से मंगाकर स्टोरेज भी कर लिया गया है, क्योंकि भाई भविष्य में हो सकता है कहीं कोई ऐसी आपात स्थिति आ जाए जिसकी वजह से हमें तेल की सख्त जरूरत पड़े बाद में, तो इसलिए जो ये स्टोरेज रिजर्व है इसको क्षमता को बढ़ा दिया गया है 17-18 में, ठीक है। तो 17-18 में यहाँ पर देखा गया कि 4.46% यहाँ पर बढ़ा दिया गया। भारत तेल उत्पादक देशों में अपना स्थान शीर्ष 10 देशों में रखता है। लगभग 10 देश में क्या है, पूरे विश्व में 10 देश के अंदर अपना भारत आ जाता है। ऐसा नहीं 10वें स्थान पर है, वो स्थान घटता बढ़ता रहता है, डिपेंड करता है कि किसके पास कितना रिजर्व है, लेकिन 10वां जो है स्थान यहाँ पर इसके अंदर आ जाता है भारत में। लेकिन फिर भी भारत अपना तेल खूब खरीदता है। अब जैसे अपने यहाँ ही देख लो, चीनी, शुगर, सबसे ज्यादा शुगर अपने यहाँ उत्पन्न क्या होता है, यहाँ पर जो है उत्पादित किया जाता है। हम लोग दूसरे कंट्री में भी चीनी को भेजते हैं, शुगर को, लेकिन कभी-कभी क्या होता है हम लोग मंगवाते भी हैं खाने के लिए। इतना हम लोग खब-, खब्बू हैं, यानी खाने वाले हैं भारत वाले, कि खाने पे बड़ा दिमाग लगाते हैं, समझ रहे हैं, तो खाने पर पूरा ध्यान रखते हैं। तो चीनी तो क्या करेंगे, बाहर सप्लाई भी करते हैं, बनता भी है, और जब सीजन खत्म होता है गन्ने का तो मंगवाते भी हैं ऑस्ट्रेलिया से चीनी वगैरह, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, भारत में तेल भंडार लगभग सन 2070 तक समाप्त होने की संभावना है। तो 2070 तक ऐसा देखा गया है कि जो भारत में रिजर्व है, मतलब जो जहाँ से तेल निकाला जा रहा होगा, तेल भंडार जो किया गया है वो लगभग 2070 तक समाप्त होने की संभावना है। यहाँ पर तेल भंडार का मतलब देखिए ये है कि जहाँ पर से तेल निकलता है, ठीक है, उसकी बात यहाँ पर हो रही है, ठीक है। आगे हम लोग यहाँ पर बात करेंगे, भारत में तेल का उत्पादन मुंबई में हम लोग यहाँ से निकालते हैं, असम से निकालते हैं, गुजरात से निकालते हैं, और I think अब एक आध दो जगह और हो गया है, अभी नया आया है लेटेस्ट, तो इसमें नहीं ऐड किया गया है। एक आध कोई और स्टेट है, I think यही महाराष्ट्र या महाराष्ट्र के आसपास कोई साउथ वाला स्टेट है, वहां से भी शायद अभी फ्यूल का जो है रिजर्व का वहां पता चला है कुछ, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्राकृतिक gas, natural gas. Natural gas का अगर यहाँ पर देखें तो भारत में प्राकृतिक गैस का उत्पादन 2019 तक जो है चालीस हजार तीन सौ अस्सी मिलियन क्यूबिक मीटर था और इसके साथ भारत प्राकृतिक गैस के उत्पादन में विश्व में बाईसवें स्थान पर है। यानी कि हम लोग अभी बहुत पीछे हैं नेचुरल गैस में, ठीक है, बहुत पीछे हैं हम लोग नेचुरल गैस में। नेचुरल गैस का उपयोग अब लगभग हर एक जो है हर एक जो है क्या है देश यूज कर रहा है खूब, लेकिन अभी भारत अभी थोड़ा सा पीछे है, बाईसवें स्थान पर है, ठीक है। प्राकृतिक गैस भंडार लगभग 660 मिलियन क्यूबिक मीटर है। तो इस समय क्या है, इस समय इतना प्राकृतिक गैस का भंडार भारत में है। आगे बात करेंगे नाभिकीय ऊर्जा यानी न्यूक्लियर एनर्जी की अगर बात करते हैं, भारत के ऊर्जा उत्पादन में परमाणु ऊर्जा 2.4% हिस्सेदारी रखता है, तो बहुत कम है अभी, क्योंकि यहां पर क्या है ना कि भारत में पांच परमाणु पावर स्टेशन पर दस परमाणु पावर रिएक्टर के द्वारा बिजली का उत्पादन होता है, यानी कि टोटल पांच परमाणु पावर स्टेशन है और उसमें क्या है ना कि अलग अलग जो है रिएक्टर पर लगे होंगे, तो लगभग दस परमाणु रिएक्टर के द्वारा इस समय बिजली उत्पादन हो रहा है और बाकी अंडर प्रोसेस है। टोटल अगर देखें ना तो टोटल I think जो है नौ या दस, नौ या दस जो है परमाणु पावर स्टेशन की मंजूरी दे दी गई है टोटल, यानी पांच और दिया गया है, चार या पांच और मंजूरी दे दिया गया है। अभी ये सब बन रहे हैं, जैसे कुछ गोरखपुर में है, गोरखपुर में I think एक अभी बन रहा है वहां पर भी, ठीक है, और एक जो है एक बन रहा है आपका जम्मू कश्मीर या कहीं इधर बन रहा है, ठीक है, एक हरियाणा में भी शायद बन रहा है। तो कुछ ऐसे हैं परमाणु पावर स्टेशन है, यानी कि जो न्यूक्लियर एनर्जी जहां से आपकी उत्पन्न होगी, तो अभी वो सब बन रहे हैं, क्योंकि भारत में भी अंडर प्रोसेस में पांच में हम लोग क्या कर रहे हैं, बिजली उत्पादन कर रहे हैं, ठीक है। विद्युत ऊर्जा इलेक्ट्रिकल एनर्जी की अगर बात करते हैं, देखिए इलेक्ट्रिकल जो एनर्जी यहाँ पर ये बात हो रही है, ये हाइड्रो पावर के द्वारा बात हो रही है। किससे? जो जल विद्युत उत्पादन हम लोग करते हैं ना हाइड्रो पावर के थ्रू, वही है बिजली उत्पादन, ठीक है। यहाँ पर तो पूरे भारत में विद्युत ऊर्जा उत्पादन करने की क्षमता 2004 में जो है, यहाँ पर 2004 में कितना था, एक लाख बारह हजार पांच सौ अस्सी मेगावाट थी। धीरे धीरे विद्युत ऊर्जा के उत्पादन में बढ़ोतरी हो रही है, तो अब इससे धीरे धीरे बढ़ा रहे हैं इसको, क्योंकि जो ये टरबाइन के थ्रू हमारा बिजली उत्पादन हो रहा है उसमें भी काफी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ऊर्जा की खपत, कंजम्पशन ऑफ एनर्जी। अब देखिए ऊर्जा की खपत हम लोग भारत में किस किस क्षेत्र में कितना कर रहे हैं, ये बहुत जरूरी है। इसका आप लोग ना पूरा थ्योरी नहीं लिखना की जरूरत है, इसमें एक आप क्या करिए पूरा ऐसे चार्ट बना लीजिए, पाई चार्ट जिस टाइप का, पाई चार्ट टाइप का, तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर जो है कि ऊर्जा की खपत कैसी है। तो भारत में विभिन्न क्षेत्रों में ऊर्जा की खपत, ये डाटा जो दिया गया है उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार के बीच का डाटा है, ठीक है, अभी आगे का डाटा नहीं निकला है। अब यहाँ पर जो है देखिए इसमें क्या है, ये आपको एक पाई चार्ट दिया गया है। इस पाई चार्ट में दिखाया गया कि किस क्षेत्र में कि, ऊर्जाएँ कितनी यहाँ पर इन, जो है उपयोग हो रही है, कंजम्पशन हो रहा है। देखिए इंडस्ट्री की अगर बात करें तो पूरे अगर देखिए पूरी जितनी टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी आ जाती है आपकी, टोटल एनर्जी जो है जिसमें सभी एनर्जी आ जाती है, जैसे उसमें रिन्यूअल भी है, नॉन रिन्यूअल भी है, सभी एनर्जी यानी कि तेल, कोयला, जो है न्यूक्लियर रिएक्टर, जो हाइड्रो पावर, यानी सभी एनर्जी को मिलाकर, सभी एनर्जी को मिलाकर अगर देखा जाए तो पूरे भारत में इंडस्ट्री के लिए यानी औद्योगिक के लिए, उद्योग के लिए लगभग उनचास परसेंट ऊर्जा की खपत हो जाती है। अब पूरे भारत में सबसे ज्यादा इंडस्ट्री यानी औद्योगिक के लिए है। एग्रीकल्चर के लिए जो है लगभग पांच परसेंट। अब देखिए इंडस्ट्री के लिए क्या है ना कि तमाम फैक्ट्री वगैरह चलाने के लिए बिजली चाहिए, तेल चाहिए, ठीक है, कोयला चाहिए, तो इस तरह से लगभग इंडस्ट्री में उनचास परसेंट यहाँ पर यूज हो जा रहा है एनर्जी। एग्रीकल्चर में आप सोचिए एग्रीकल्चर में कहाँ पर यूज करेंगे भाई, स्वाभाविक सी बात है एग्रीकल्चर में जो मशीनरी होती है उनको चलाने के लिए हम लोग डीजल या पेट्रोल का उपयोग करेंगे, तो वहां पर लगभग पांच परसेंट यहाँ पर जो है हमारा क्या होता है, यहाँ पर एनर्जी की खपत होती है। अदर की अगर बात करते हैं, अदर में, अदर सेक्टर में फोर्टी परसेंट आ जाता है, सॉरी फोर्टीन परसेंट, अदर में फोर्टीन परसेंट, इसमें सभी आ जाते हैं। बहुत लोग क्या करते हैं मशीनरी वगैरह रखकर, जैसे बहुत सारी मशीनें चलाते हैं, छोटी मोटी चीजें, इस तरह की बहुत सारी एनर्जी यहाँ पर यूज होता हो जाते हैं। कुछ लोग आग वगैरह सेकने के लिए यूज करते हैं, इस प्रकार से। रेजिडेंशियल यानी घर वगैरह में जो लोग जलाते हैं लाइट वगैरह, उसमें लगभग दस परसेंट एनर्जी यूज होती है, ठीक है। ट्रांसपोर्ट के लिए बाईस परसेंट यूज होता है। तो अगर इस तरह से यहाँ पर देखा जाए तो पहले नंबर पे इंडस्ट्री है, दूसरे नंबर पे ट्रांसपोर्ट है, यानी कि जो आप बाइक चला रहे हैं, फोर व्हीलर चला रहे हैं, ट्रेन चल रहा है, इन सब के लिए क्या है, एनर्जी यूज किया जा रहा है। तो लगभग ट्रांसपोर्ट में बाईस परसेंट, पहले नंबर पे इंडस्ट्री है, सबसे ज्यादा औद्योगिक क्षेत्र में यूज किया जा रहा है। तो भारत में ऊर्जा की सबसे अधिक खपत उन्यानवे परसेंट उद्योगों में होती है, ठीक है। तो इस बात को हमेशा ध्यान में रखे रहिए कि सबसे ज्यादा खपत उन्यानवे परसेंट उद्योग में यानी इंडस्ट्री में, दूसरे नंबर पर ट्रांसपोर्ट में यानी बाईस परसेंट, उसके बाद फिर तीसरे नंबर पर अदर में चला जाता है, रेजिडेंशियल दस परसेंट और एग्रीकल्चर पांच परसेंट। अदर में ना बहुत सारे अलग अलग सेक्टर हो सकते हैं, इन सभी के अलावा कहीं पर भी अगर आप एनर्जी का उपयोग कर रहे हैं तो लगभग चौदह परसेंट यूज किया जा रहा है, ठीक है। आई बात समझ में? चलिए, तो ये आपका चैप्टर फर्स्ट यहाँ पर कंप्लीट होता है, चैप्टर फर्स्ट आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक है। और अच्छे से ये सभी पीडीएफ जो हैं, जितने आपके ये क्लास चले हैं, पहला और दूसरा, इन दोनों का पीडीएफ अभी एप्लीकेशन पर अपलोड हो गया, हो जाएगा, ठीक है। और ये क्लास भी आपकी एप्लीकेशन पर अपलोड हो जाएगी और यूट्यूब पर भी इसको डाल दिया जाएगा क्लास को।
एक चीज आपको और बता दें कि चैप्टर फर्स्ट जो यहाँ पर आप पढ़े हैं इसका टेस्ट अगले संडे को लिया जाएगा, इस संडे को नहीं, अगले संडे को। तब तक आपका चैप्टर सेकंड भी आपको पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है। तो ज्यादा चैप्टर इसमें है नहीं, ठीक है, ज्यादा चैप्टर है नहीं, टोटल I think छह सात चैप्टर हैं। तो चैप्टर सेकंड आपको यहाँ पर आगे पढ़ा दिया जाएगा, ठीक है, कल मतलब नेक्स्ट वीक में। क्लियर। चलिए कल सुबह इसकी चैप्टर सेकंड की भी क्लास चलेगी, कल सुबह ही संडे को चल जाएगी, तो एक क्लास आपको और मिल जाएगी इसकी, ठीक है। चलिए समझ में आई बात सबको? चलिए ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं। हाँ कोई बात नहीं, अगर जितने लोग क्लास से ही लिख लिए हैं तो बहुत अच्छी बात है। हम्म। समझ में आ रहा है ना सभी लोग को?